हेलो फेंट, वेलकम टू माई यूटूब चैनल, आउनलाइन लर्निंग वेबसाइट, दोस्तों हम आज भात करेंगे पूरु मद्यकाल में, 650 इसवी से 12 से 6 इसवी के बीच में, उत्तर भारत या राजपूत काल के अब्जेट्टिव कोईशन्स के बारे में, जो कि आपके के लिए काफी मैत्रपूर होने वाले हैं, पहला कोशन की तो आगे पढ़ते हैं, पहला कोशन की कह रहा है कि पूरु मद्यकालीन भारती एतिहास में, 750 इसवी से 1200 इसवी तक का समय मोकित्वा माना जाता है, उत्तर भारत के संदर्प में, राजपूत काल, यानि 750 इसवी से 1200 इसवी जो होगा, वो आपका राजपूत काल माना जाता है, 712 इसवी में, सिंद पर अरवों के आक्रमन के समय वहां का सासक कौन था, दाहिर, सरपतम भारत में, जजिया कर लगाने का स्रे, सिंद के विजयता, मुहमद बिन कासिम को दिया जाता है, उसने किस वर्ग को इस कर से पूर्टा मुक्त कर रखा, ब्रामडों को, कुशम फोर, किस गरंद के उलेक के आधार पर यह मना जाता है कि, मलेच्छों के अत्याचार से तरस्त होकर, महरसी वसिस्ट ने अत्याचारियों के विरास हे तु, आपू परवत पर एक यग किया, एवं यग के अगनी कु से चार राजपूत, कुलो, परमार, चौलक, सौलंकी, प्रतिहार, एवं चौहन का जन्म हुआ, प्रतिविराज राशो, डिली का, दिली, नगर की इस्थापना की थी, तो मुरों ने, कुशम 6, उस असा का नाम क्या है, जिसने विजह इस्तंबिक का निमान कराया था, अरब, प्रतिविराज राशो, निम्की में से किसने लिखा था, चंद, बर, दाई, कुश्चन मन नाइन, मैंस दो कॉलम करना है, जहांब आपने दे सकते हो, सौची 1, सौची 2, तो प्रतिहार या परिहार, कनोज, चंदेल, खुजराहू, परमार या पावार, धार, चौल प्रोग्रिसिव करते हैं, वोस्तो, कुश्चन मन टैन कह रहा है कि ग्यारा सो इस्वी में निर्मित मंदिर, जो भुवनेश्वर के अनि मंदिरों पर प्रधानता रखता है, वह कौन सा है, त्री भुवनेश्वर, लिंग राज, दिलवाडा मंदिर, कहां पर इस्थित है, आबू परवत, कुश्राह इस्थित मंदिर, उकर इर्मान किसने किया था है, चंदेल राजपूत, विजय इस्थम कहां इस्थित है, चित्दोडगण, लिंग राज मंदिर की नीव डाली थी, यदिती किसरी ने, सोमनात के मंदिर पर 1025 इस्वी में महमूत गजनवी के आक किसने लिखी थी, विज्ञानेश्वर, ब्लैक पगोड़ा है, कोणांक में, सोचीवना सुशीटों को मिलाना, राजबंस और उनकी राजधानी, चोहान या चाहमन, अजमीर, गडवाल या राठोर, कन्नोज, गुलेतु, सिशोदिया, चितोड, कुल्चरी या है, त्रिप किसे कहा जाता है, कर्नल डाट, सोचीवना सुशीटों को मिलाना है, राजबंस और उनके राजधेश्चेत, चोहान, दिल्लीवा अजमीर, पतिहार, कन्नोज, परमार, मालवा, चौलक के सौलंकी, काधियावार, सोचीवना सुशीटों मिलाना है, चंदेल, जे जाकुब, कुल्चरी, चेदी, गड़वाल या राठोर, कन्नोज और गोहिलोत मेवार से संबंदित है, कुशन डुटीटों समझलित करना है, राजबंस और उनके संस्थापक, चोहानवंस के संस्थापक, वाशुदेव, परमार, सी अक दिदिय स्रीहर्स, चौलक के सौलंकी, दीसरा मूल राजपता, और चंदेल, नन्नुक चंदेल, कौन से संब्रित नहीं है, राष्ट कूट, विजयले से संब्रित नहीं है, यानि संब्रित कौन से है, चंदेल, नन्नुक चंदेल, कुल्चरी, कुकलवन, गड़वाल, चंद्रदेव, हारी केली नाटक की रचेदा है, च कुछ अंस कढई दिनका झोपड़ा नामत मस्जित की दिवारों पर अंकित है हरी केल रानी पदनी का नाम अलावधिन खिल जी की चितौर विज़े से जोडा जाता है राणा रतन सिंह विकरम सिल्ड ला सिच्छा चेत्र सिच्छा केंदर के सनस्थापक का नाम है धर्म पाल लस् Singapore nemmen 28 उंगि निलिकी में से किस मंदिर परिशर में एक भारी भरकम नंदी की मूरती है जैसे भारत की विशांव मनली मूरती मना जाता है कंदरिय महादेय मंदिल के है यतिमिंद नहीं संव़त चलाने पुरी के मंदिर में किस सैलिक से निर्मित थे हैं नागर राजवन्स जो कन्योज पर अधिपत स्थापित करने में त्रिकोंडिये संगर्स में उल्जे हुए थे वे थे पाल प्रतिहार एवं राष्कूट बारत में प्रथम आक्रमर्कारी था मुहम्मद बिन कासिम जगनात मंदिर किस राज में हैं जगनात मंदिर उड़ीशा राज में हैं पुरी के इस्तित कुणांक के विशाल सूर्देव के मंदिर का निर्बाता थे कौन है नर्सिंग मार बोज परमार दोरा रजित पुस्तके हैं सम रांगड सूत्धार दूसरा स्रस्वती कंटा भारण तीसरा योग सूत्रवती चौथा आरवेड सर्वस समरागड सूत्धार का विश्य है इस्थापिद्र सास्त्र उसके मिद्द्यू से धारा नगरी विद्या और विद्वान तीनों ही नैसित हो गये या उक्ति कि सासक के संदर में है भोज परमार कि सासके राज़दर्वार में जैन अचार हिमचेंद्र को सरणशव मिला जैसिंग सिद्राज और कुमार पाल वहार भारतिय सासक कौन जिससे तो एक अकरानता महम्मदगौरी का सामना हुआ और जिसने महम्मदगौरी को परास्त किया भी दिदिया किस सासक ने कलिंजर के अजय दुरक का रिमान करवाया धंग देव निल्मकिर में वहां कौन सा समवरत है जो कुल चरियों द्वारा प्रियुत किये जाने के करण कुल चरी समवरत भी कहलाया त्री केटक समवरत किसके राजकाल में लच्पी धर ने कल पुत्रम या करत कलब तरू नामक विधी से ग्रंत की रशना की गोविंद चंद्र चंद्रावर का युद 1194 में इसी में किसके मद्ध हुआ जैचिंद्र एफ मुहम्मद गौरी निशेद चरित हुआ खंडन खंडगाद के रचैता स्री हर्स किस सासा के राजकवी थे जैचंद्र दिन्मकिर में से सहरों में से किसमे लंग राज मंदर आ मिलाना है ग्रंथकार और ग्रंथ कलहर राज तरंगनी पिलहर विक्रमाद चरित जैनक प्रत्वी राज विजय और सोमदी ललित विग्रे राज किस पर सौमित्व के पाल प्रतिहार वराश्ट क्रूट के बीच त्री पक्छिय संगर्स हुआ कन्नोज त्री पक्छिय संगर्स की पहल किसने की वद्स राज त्री पक्छिय संगर्स का आरम किस नदी में हुआ आठवी सदी इश्वी में त्री पक्छिय संगर्स का आरम और अंत के किस राजवन्स ने किया प्रतिहार त्रीपर्ची संगर्ष में भाग लेकर उत्तर भारत की राजनीती में हस्ता चेप करने वाली और दर्ची भारत से उत्तर पर आक्रमन करने वाली तच्छन की पथम सकती थे राश्कूर्ट पालवंस का संस्थापक कौन था गोपाल पालवंस की राज़ानी थी बुद्दगिरी मुंगेर राश्ट कूट वंस का संस्थापक था दंती दुर्ख या दंती वर्मन दिती है राश्ट कूट वंस की राजानी थी मालखंड या मानकेत किस प्रतिहार साशक ने अधी रवारा के उपादिधान की महिर भोज किस विदेशी आती ने गुरुजर प्रतिहार वंस को अल्गुजर एवम इस वंस के साशकों को बौरा कहकर पुकारा अलमसूदी कूपर मंजरी नाटक के अचेता राज सेकर को किस प्रतिहार साशक ने संश्ण दिया महेंद्र पाल प्रतिहार स्यम को लच्मन का वंसच मानते थे जो राम के प्रतिहार थे 750 इस्वी में बंगाल के पाल वंस की स्थापना करने वाले को पाल ऐसे साशक थे जिने सामंती सरदारों ने चुना किस पाल साशक को गुजराती कवी सोड हल ने उत्रापत सौमिन कहा धर्म पाल नवी सदी में भारत आय अरब यात्रीस सुलेमान ने किस समराज को रहमा कहकर संबोधित किया पाल हिंदू विदी की एक प्रसीद पुस्तक दाय भाग के रचैता थे जिमूती वाहन रामशरीत की रचना किसने की संध्याकर नंदी पाल वंस के वतन पतन के बाद बंगाल का राजनितिक नित्त प्रदान किया सेन वंस ने सेन वंस का संस्थापक कौन था सामंत सेन किसन इसमती गरंत दान सागर एवा जोतिर सगरंत अधबत सागर की रचना की थी बलाल सेन पुछमे सेंडित्री कस्मीर पर लगभग पचास वरसों तक शासे में करने वाली रानी दिद्ध ता मूल रूप से किस वन्सकी राचकमारी थी लहौर वन्सकी कायस्तों की एक जाती के रूप में पथम उलेक कहा मिलता है ओष्णम इसमती में सुचीवन सुचीटू को मिलाना है इसमें आप जाते हैं सुचीवन में नाकर सैली, बेसर सैली और द्रविन सैली एक तो तीन दैट मेंज नागर सहली जो है वा समभदी थे उत्री भारत में हिंदुओं में या द्रण विश्वास है कि अन्य कोई देश उनके देश जैसा स्रेश नहीं है और कोई राजा उसके राजा के समान नहीं हैं उनके सास्त्रों के समान कोई सास्त्र नहीं है या उक्ति किसकी है अल बेरोनी सूचीवन सूचीटूब सम्रित करना है मंदिर और निर्माता लेंगराज मंदिर या भुवनेश्वर केसरी नरेश जगनात मंदिर या पुरी अनेंद वर्मा या चोंड गंग सूर्य मंदिर या कोडांख नरसिंग देफ या पूरवी गंग नरेश गुर्जर पतिहार के उज्जेनी साखा का संस्रापक कौन है था नाग भट प्रधम खुजराओं के मंदिरों का संबत है A, B और C तीनों से यानि सैव संप्रदाय, वैश्णों संप्रदाय और जैन संप्रदाय जैन वास्तुकला का पाचिंतम उधाना कहां मिलता है दिल वाड़ा, अधूंत पुरी विश्वदाले यानि बिहार सरीफ नालंदा जिला का मक्षाले बिहार का संस्तापक था गोपाल कुछ में 82 पे आते हैं मोडेरा का सूर्य मंदिर किस राज में इस्तित है गुजरात में कलड़, करत, राज तरंगड़ी में कुल कितने तरंग है आठ सुचीवन सुचीद को मिलाना है मंदिर और उनके निर्माता का तो चतुर भज, विश्णु मंदिर खुजराहो यशो वर्मा, कदन्रिया, महादेव मंदिर खुजराहो धंग, विमल वसीह मंदिर आबू, दिलवाड़ा, विमल शह वैश और लून वसीह देवरानी जैठानी मंदिर आबू, दिलवाड़ा, तेजपालवा, वास्तुपाल कुश्मा 85 सचलिवन समलित करना है सुचीवन सुचीटो को तो मच्छेंद्र नात का मंदिर, अमर कंटक मंदिर, 64 योगनी का मंदिर, बेडा, हाट, जवलपूर, और सूर्य मंदिर, मरोडा, और चॉम्मुख मंदिर, पलिधाना दोस्तो, थैंक्स पर वाचिंग और शेरिंग